अस्सलाम वालेकुम grade five my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन जिसका नाम है Windows Accessories और आज हम लोग इस चैप्टर का लास्ट यूनिट शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है calculator. तो चलिए देखते हैं कि calculator को हम लोग किस तरह से यूज़ करते हैं। स्टूडेंट्स आज जिस प्रोग्राम के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है calculator. सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हम calculator को क्यों यूज़ करते हैं। स्टूडेंट्स आप लोगों को पता है कि मैथमेटिकल कैलकुलेशंस को परफॉर्म करने के लिए हम लोग calculator को यूज़ करते हैं। हमारे Computer सिस्टम में भी हमारे पास एक calculator होता है जिसको हम लोग Computer calculator कहते हैं और उसे हम यूज़ करते हैं डिफरेंट अरिथमेटिक और मैथमेटिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। यानी कि हम लोग बेसिक मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए इसे यूज़ करते हैं, जैसे कि addition, subtraction, multiplication और division टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं हम इस calculator के ज़रिए। ठीक है, तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हम किस तरह से calculator को ओपन करते हैं अपने कंप्यूटर्स में। तो मेरे साथ कीजिए आप भी। सबसे पहले क्लिक करेंगे स्टार्ट बटन को। स्टार्ट बटन के बाद हम लोगों ने जाना है ऑल प्रोग्राम्स में। आप लोगों को नज़र आ रहे हैं ऑल प्रोग्राम्स। इसके बाद स्टूडेंट्स हमें एक्सेसरीज का एक बटन नज़र आ रहा है। इस ड्रॉप डाउन को हम लोगों ने क्लिक करना है और जो प्रोग्राम्स आप लोगों को नज़र आ रहे हैं स्टूडेंट्स, इन प्रोग्राम्स में से एक प्रोग्राम है calculator. चलिए इसे ओपन कीजिए। जी स्टूडेंट्स, calculator को हम लोगों ने ओपन कर लिया है और आप लोगों को calculator की विंडो भी नज़र आ रही है। स्टूडेंट्स आप लोगों को जो विंडो नज़र आ रही है उसको एक बार एक्सप्लोर कर लेते हैं कि ये कंपोनेंट्स हमें क्या-क्या नज़र आ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स अब देखिए, सबसे ऊपर आप लोगों को एक टाइटल बार नज़र आ रही है जहां लिखा हुआ है calculator और उसके साथ तीन बटन्स बने हुए हैं। मिनिमाइज का बटन है, रिस्टोर का बटन है और क्लोज का बटन है। स्टूडेंट्स उससे नीचे आप लोगों को तीन मेन्यू नज़र आ रहे हैं, व्यू, एडिट एंड हेल्प। इसे हम कहते हैं मेन्यू बार। मेन्यू बार से नीचे आप लोगों को एक एरिया नज़र आ रहा है। स्टूडेंट्स हम लोग किसी भी नंबर को जब टाइप करेंगे तो वो नंबर इस एरिया में शो हो जाएगा, यानी कि ये एरिया है डिस्प्ले नंबर बॉक्स। ठीक है, डिस्प्ले नंबर बॉक्स से नीचे स्टूडेंट्स आप लोगों को कुछ बटन्स नजर आ रहे हैं। इन बटन्स को हम कहते हैं कंट्रोल बटन्स। और उससे नीचे आप लोगों को जहां पर नंबर्स लिखे हुए नजर आ रहे हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ये सारे नंबर स्टूडेंट्स इसे हम कहते हैं कीपैड। ठीक है, कीपैड के जरिए हम लोग किसी भी नंबर को यहाँ पर टाइप करते हैं और उसे हम क्लिक किस तरह से करते हैं, अपने माउस के जरिए कीपैड पर किसी भी नंबर को जब क्लिक करेंगे तो वो सेम नंबर हमारे डिस्प्ले नंबर बॉक्स में शो होगा। तो स्टूडेंट्स ये थे कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स calculator के। अब हम देखेंगे कि हम calculator को किस तरह से यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम लोग बटन्स के फंक्शंस को समझ लेते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट्स देखिए, ये बटन जो आप लोगों को हाईलाइटेड नजर आ रहा है, इस बटन को हम लोग यूज़ करते हैं पहले कैरेक्टर को लेफ्ट साइड पे जो पहला कैरेक्टर है उसे डिलीट करने के लिए। नेक्स्ट बटन देखिए सी ई बटन। स्टूडेंट्स ये आपके डिस्प्ले नंबर बॉक्स में जो भी नंबर्स होते हैं उन्हें इरेज करने के लिए ये बटन यूज़ होता है। आगे है सी बटन। स्टूडेंट्स ये हमारे डिस्प्ले नंबर बॉक्स में से कैलकुलेशंस को रिमूव कर देता है। नेक्स्ट देखिए M S button. M S button क्या करता है, आपकी मेमोरी में जो भी नंबर आपके डिस्प्ले नंबर बॉक्स पे होता है उसे मेमोरी में स्टोर कर देता है ताकि आप लोग उसे बाद में रीयूज कर सकें। तो स्टूडेंट्स एम आर बटन जो आप लोगों को नजर आ रहा है वो आपके calculator की मेमोरी में ऑलरेडी स्टोर्ड नंबर को रिकॉल करने के लिए यूज होता है। ठीक है, नेक्स्ट बटन देखिए एम प्लस। स्टूडेंट्स ये बटन आपके डिस्प्ले नंबर बॉक्स में जो भी नंबर होता है उसे आपकी मेमोरी में जो नंबर स्टोर है उसमें ऐड करने के लिए यूज होता है। आगे देखिए M minus. M minus button आपकी मेमोरी में जो नंबर स्टोर है उसमें से उस नंबर को डिलीट कर देता है जो कि आपके डिस्प्ले नंबर बॉक्स में आपको नजर आ रहा है। नेक्स्ट है स्टेरिक का बटन। स्टूडेंट्स ये बटन यूज होता है दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करने के लिए। आगे देखिए स्लैश का बटन है, ये बटन यूज होता है दो नंबर्स को डिवाइड करने के लिए। और प्लस का बटन, स्टूडेंट्स ये बटन यूज होता है दो नंबर्स का सम फाइंड आउट करने के लिए। और ये जो माइनस का बटन है स्टूडेंट्स ये एक नंबर में से किसी दूसरे नंबर को सब्ट्रैक्ट करने के लिए यूज होता है। लास्ट में देखिए इक्वल साइन जिस बटन पे बना हुआ है स्टूडेंट्स ये बटन यूज होता है कैलकुलेशंस का रिजल्ट फाइंड आउट करने के लिए। तो स्टूडेंट्स ये थे फंक्शंस कुछ बटन्स के जो कि हमें calculator पर नजर आते हैं। अब हम देखेंगे कि हम लोग किस तरह से इस calculator पर बेसिक कैलकुलेशंस को परफॉर्म करते हैं। हम देखेंगे नंबर्स को ऐड करके, सब्ट्रैक्ट करके, मल्टीप्लाई करके और डिवाइड करके। तो चलिए देखते हैं। स्टूडेंट्स सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि हम लोग किस तरह से नंबर्स को ऐड करते हैं। हम लोग दो या दो से ज़्यादा नंबर्स को अपने calculator में ऐड करके देख सकते हैं। सबसे पहले देखिए कि किस तरह से करेंगे। कोई से दो नंबर सोच लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं 15 और 9 को ऐड करना चाहती हूँ तो स्टूडेंट्स मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले लिखूंगी 15 और उसके बाद मैं ऑपरेटर का साइन बताऊंगी। ऑपरेटर कौन सा होगा, प्लस साइन होगा। addition करना चाहते हैं ना हम, तो स्टूडेंट्स मैं लिखूंगी फिर प्लस और उसके बाद हम लोग देंगे सेकंड नंबर और स्टूडेंट्स उसके बाद हम लोग इक्वल साइन वाले बटन को प्रेस करेंगे और स्टूडेंट्स हमारा रिजल्ट हमारी स्क्रीन पर शो हो जाएगा। देखिए मेरे साथ कीजिए। सबसे पहले।
15 लिखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले हम नंबर वन को क्लिक करेंगे और उसके बाद नंबर फाइव को क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टूडेंट्स हम लोग क्लिक करेंगे प्लस की को। उसके बाद हम लोग सेकंड नंबर देंगे जो कि हम लोगों ने सोचा था नाइन। तो स्टूडेंट सेकंड नंबर है नाइन, इसके बाद हम लोगों ने नाइन को क्लिक किया। अब हम लोगों ने लास्ट में इक्वल साइन की जो कि आप लोगों को कॉर्नर में राइट साइड पे नजर आ रही है स्टूडेंट्स, इसे हम लोगों ने प्रेस करना है। जल्दी से क्लिक कीजिए इसे। और स्टूडेंट्स अब आप लोग देख सकते हैं आपके डिस्प्ले नंबर बॉक्स में क्या शो हो रहा है, 24 शो हो रहा है। और 24 क्या है? 24 है नंबर 15 और नंबर 9 का सम। यानी कि स्टूडेंट्स आप लोग इस तरीके से नंबर्स के सम को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि किस तरह से हम लोग एक नंबर में से दूसरे नंबर को माइनस करते हैं, यानी कि subtraction का तरीका देखने वाले हैं अब हम। देखिए मेरे साथ, सबसे पहले पहला नंबर लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं 25 में से अगर नंबर 6 को माइनस करना चाहती हूँ तो स्टूडेंट्स मुझे क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले लिखिए 25, यानी कि पहले की टू प्रेस करेंगे फिर की फाइव प्रेस करेंगे। अपने माउस की मदद से करनी है हमने ये, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स माइनस की को प्रेस करेंगे। उसके बाद हम लोगों ने सेकंड नंबर देना है। सेकंड नंबर हमने क्या सोचा था? हमने सोचा था सिक्स नंबर। फर्स्ट नंबर है ट्वेंटी फाइव और सेकंड नंबर है सिक्स। तो स्टूडेंट्स मैं यहाँ पर सिक्स को क्लिक करूंगी और इसके बाद अब हम लोगों ने इक्वल साइन की को प्रेस करना है। इक्वल्स की आप लोगों को नजर आ रही है ना, इसे अब हम लोगों ने क्लिक करना है। तो स्टूडेंट्स हमारे पास आंसर आ गया है नाइनटीन, ठीक है। जब हम लोगों ने ट्वेंटी फाइव में से नंबर सिक्स को माइनस किया तो हमारे पास नाइनटीन आंसर आया है और स्टूडेंट्स ये हमें शो हो रहा है हमारे डिस्प्ले नंबर बॉक्स में। इसी तरीके से हम लोग multiplication करेंगे, लेकिन multiplication करने के लिए साइन डिफरेंट यूज होगा और division करने के लिए साइन डिफरेंट यूज होगा। तो चलिए करके देखते हैं कि multiplication और division किस तरह से करेंगे। स्टूडेंट्स अब हम देखेंगे किस तरह से आप लोग दो या दो से ज़्यादा नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं और किस तरह से आप लोग उसका प्रोडक्ट फाइंड करते हैं। चलिए देखिए मेरे साथ, अगर हम लोगों ने कोई से दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, हम लोग दो नंबर्स पहले सोच लेते हैं, नंबर फाइव और सिक्स सोच लिया हमने। हमने फाइव और सिक्स को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग calculator को अपने पहले नंबर की इनपुट देंगे, यानी कि नंबर फाइव। तो स्टूडेंट्स मैं क्लिक करूंगी नंबर फाइव को और उसके बाद स्टूडेंट्स आप लोगों ने इस स्टेरिक की को क्लिक करना है, ठीक है। स्टेरिक की को क्लिक किया। अब इसके बाद हम लोगों ने सेकंड नंबर बताना है। हमने सेकंड नंबर क्या सोचा था, हमने सोचा था नंबर सिक्स। तो स्टूडेंट्स अब हम लिखेंगे नंबर सिक्स किस तरह से, अपने माउस की मदद से की नंबर सिक्स को प्रेस करके। तो स्टूडेंट्स अब हम लोगों ने क्या करना है? अब हम लोगों ने इक्वल्स की को प्रेस करना है ताकि हमारे पास हमारे इस कैलकुलेशन का आंसर आ जाए। तो स्टूडेंट्स मैंने अब इस इक्वल्स की को प्रेस किया और आप लोग देख सकते हैं कि हमारे डिस्प्ले नंबर बॉक्स में अब क्या शो हो रहा है। यहाँ शो हो रहा है थर्टी, जो कि आंसर है हमारे इस कैलकुलेशन का फाइव और सिक्स का प्रोडक्ट है। ठीक है? स्टूडेंट्स अगर आप लोग दो से ज़्यादा नंबर्स का प्रोडक्ट फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे? पहले फर्स्ट नंबर लिखेंगे और फिर स्टेरिक की और फिर सेकंड नंबर और फिर स्टेरिक की और फिर हम लोग देंगे थर्ड नंबर। इसी तरह से आप लोग अपने नंबर्स को बढ़ाते जाएंगे, लेकिन उनके दरमियान में हम लोगों ने ऑपरेटर कौन सा यूज करना है? multiplication का ऑपरेटर यूज करना है, यानी कि स्टेरिक की को यूज करेंगे। आगे देखिए कि हम लोग division किस तरह से परफॉर्म करते हैं। चलिए देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम लोगों ने 16 को 4 पर डिवाइड करना है तो स्टूडेंट्स किस तरह से करेंगे? सबसे पहले हम लोग पहले नंबर को लिखेंगे, यानी कि सबसे पहले की प्रेस करेंगे वन और फिर सिक्स, और उसके बाद स्टूडेंट्स हम लोग कौन सा ऑपरेटर यूज करने वाले हैं? division ऑपरेटर यूज करेंगे ना स्टूडेंट्स, उसके लिए हमें की प्रेस करनी पड़ेगी स्लैश की। आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम लोगों ने स्लैश की को प्रेस किया और अब हम लोगों ने अपना सेकंड नंबर का इनपुट देना है जो कि था नंबर फोर। तो स्टूडेंट्स की नंबर फोर को हम लोगों ने क्लिक करना है और अब हम लोगों ने कौन सी की को क्लिक करना है अपने आंसर्स को फाइंड आउट करने के लिए? सबको पता है ना इक्वल्स की। इक्वल्स की को अब हम लोग यहाँ से क्लिक करेंगे। तो स्टूडेंट्स जब हम लोगों ने इक्वल्स की को क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हैं आपके डिस्प्ले नंबर बॉक्स में अब नंबर फोर शो हो रहा है जो कि है हमारे इस कैलकुलेशन का आंसर। तो स्टूडेंट्स इस तरह से आप लोग अपने calculator को यूज करते हुए डिफरेंट अरिथमेटिक कैलकुलेशंस को परफॉर्म करते हैं, जैसे कि addition, subtraction, multiplication और division. स्टूडेंट्स ये था हमारे इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसकी एक्सरसाइज को शुरू करने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ के आइएगा। तब तक के लिए स्टूडेंट्स अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।